Hello friend, welcome to the channel Solution. आज के इस वीडियो में हम शुरू करने वाले हैं B Pharmacy first semester human anatomy and physiology का आखिरी यूनिट, जिसका नाम है Endocrine System. ये टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट है, हर तरह के एग्जाम में आपसे पूछा जाता है। आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे basic introduction of hormone as well as some important points regarding endocrine system. सबसे पहले देख लेते हैं कि आखिर ये Hormone होते क्या हैं। Hormone होते हैं biochemical सब्सटेंस। तो biochemical सब्सटेंस मतलब क्या हुआ? बायोकेमिकल वर्ड दो शब्दों से मिलकर बना है, पहला है आपका बायो और दूसरा है केमिकल। तो केमिकल का तो मतलब हो गया केमिकल उसका नेचर है, लेकिन बायो का मतलब है बायोलॉजिकल ऑर्गेनिज्म। तो अपन ये बोल सकते हैं कि बायोकेमिकल ऐसे केमिकल सब्सटेंस हैं या ऐसे एजेंट हैं जो बायोलॉजिकल ऑर्गेनिज्म के द्वारा जनरेट किए जाते हैं और ये उन्हीं के लिए यूज किए जाते हैं, वो कहलाते हैं आपके biochemical सब्सटेंस। और ये जो Hormone है एज ए biochemical सब्सटेंस कहां से रिलीज किए जाते हैं? ये आपके एंडोक्राइन ग्लैंड से रिलीज किए जाते हैं। ग्लैंड्स का मतलब होता है एक थैलीनुमा स्ट्रक्चर जिसे हम वेसल्स कहते हैं। इस ग्लैंड्स में, इस वेसल्स में कोई ना कोई केमिकल सब्सटेंस भरा हुआ होगा जिसे हम Hormone के नाम से अभी जान रहे हैं, और ये यहाँ से रिलीज होते हैं, आपके ब्लड में जाते हैं और वाया ब्लड बॉडी के अलग अलग हिस्से में जाकर के अपना ये रेस्पेक्टिव फंक्शन को पूरा करते हैं। तो ये ग्लैंड्स कहला गए। एंडोक्राइन में एंडो का वर्ड होता है अंतः, यानी कि अंदर से जाने वाले, और क्राइन का मतलब होता है सिक्रीशन, जो इंटरनल पार्ट पे सिक्रीट करते हैं। तो यहाँ पे आप देख रहे हो कि ये अपने सिक्रीशंस को जो Hormone के नाम से जाना जा रहा है वो कहाँ पे भेज रहे हैं, वो कहाँ से भेज रहे हैं, ब्लड में भेज रहे हैं, और कहाँ पे भेज रहे हैं, अपने एक स्पेसिफिक टारगेट सेल पे भेज रहे हैं। तो यही है आपका Hormone. ठीक है, आगे देखते हैं, ये एक मैसेंजर की तरह काम करते हैं, और ये जरूरी पॉइंट है, ये एक मैसेंजर की तरह काम करते हैं और पूरी बॉडी में ब्लड स्ट्रीम से मूव करता हुआ टिश्यू तक और ऑर्गन तक पहुंचते हैं, ताकि ये वेरियस बॉडी का जो फंक्शन है उसको रेगुलेट कर सकें। मैसेंजर का क्या मतलब है भाई, देखो अगर यहाँ पे दो व्यक्ति बैठे हुए हैं, ये ए है और ये बी है, ठीक है, ये ए है और ये बी है, तो ए ए अपनी बात को बी तक पहुंचाना चाहता है, लेकिन डिस्टेंस बहुत ज्यादा है तो वो डायरेक्टली पहुंचा नहीं पाएगा। इनके बीच में ये क्या करता है कि ए और बी के बीच में एक सी व्यक्ति को लेके आ जाता है, तो ये अपनी मैसेज को सी तक पहुंचाता है, सी इस मैसेज को बी तक पहुंचाता है, और बी का जो रिस्पॉन्स था इस ए के मैसेज के रिस्पेक्ट में वो वापस से वो ए तक पहुंचाता है सी। तो यहाँ पे इन दोनों के बीच में जो सी व्यक्ति है वो एक मैसेंजर का काम कर रहा है। तो जहां से मैसेज लेके गया और जहां तक मैसेज लेके गया उनके बीच में ये कनेक्टिंग लिंक का भी काम कर रहा है। वैसे ही जो हमारा Hormone है वो एक मैसेंजर है जो ब्लड स्ट्रीम से होता हुआ टिश्यू ऑर्गन तक पहुंचता है और जितने भी फंक्शन है उनको रेगुलेट करने का काम करता है। इसके बहुत सारे फंक्शन है आपके एंडोक्राइन और एज वेल एज Hormone के। जैसे मोटा मोटा अगर आप ले लें तो आज के वीडियो में देखेंगे कि ये आपके growth को कंट्रोल करता है, metabolism को कंट्रोल करता है जिससे आपको एनर्जी मिल सके, growth से तो आपका growth होगा ही होगा, साथ में reproduction को ताकि एक फैमिली से दूसरे फैमिली तक जनरेट किया जा सके, पॉपुलेशन को इंक्रीज किया जा सके।
मूड का regulation, up down, happy, sorrow, ये सारा चीज यहाँ पे डिसाइड करने का काम करता है मूड का। इसके साथ साथ और भी इसके कई सारे फंक्शन हैं। हर एक हार्मोन का एक स्पेसिफिक टारगेट सेल होता है, वो वहीं पे जाकर के बाइंड होता है और अपना एक्शन देता है, क्योंकि उसी टारगेट साइट पे उनका एक स्पेसिफिक रिसेप्टर होता है जो रिसेप्टर पे बाइंड होने पे फिजियोलॉजिकल फंक्शन को, रिस्पॉन्स को एक्टिवेट करता है। इसका क्या मतलब है, देखो हर एक हार्मोन का एक स्पेसिफिक टारगेट होता है, मतलब क्या हुआ कि अगर ये मेरा एंडोक्राइन ग्लैंड है, ठीक है, अगर मैं मान लूं इसको ये मेरा एंडोक्राइन ग्लैंड है, इससे जो एक हार्मोन निकल करके आएगा, ये हर एक हार्मोन किसी एक जगह पे जाकर काम नहीं करते हैं, बल्कि ऐसा होता है कि इससे निकलने वाला हार्मोन ये ए नाम की जगह पे जाएगा और ये वाला हार्मोन बी पे जाएगा, बाकी सी पे या कहीं और पे जाएंगे। तो अपना अपना एक टारगेट होता है। जितने भी गोनैड्स है वो केवल रिप्रोडक्टिव सिस्टम पे काम करेंगे, जितने भी मेटाबॉलिक हार्मोन है वो metabolism को अफेक्ट करेंगे, तो उनका एक अलग अलग टारगेट साइट है। लेकिन यहाँ पे एक चीज याद रखिएगा, स्पेसिफिक एक्शन स्पेसिफिक सेल पे क्यों दिखता है, क्योंकि उनके पास स्पेसिफिक रिसेप्टर्स होते हैं। So what is the meaning of receptors, pharmacology में भी पढ़ोगे। Receptors are the macromolecule, बड़े मॉलिक्यूल होते हैं, प्रोटीनियस इन नेचर होते हैं, जो या तो सेल के सरफेस पर अवेलेबल होते हैं या तो इनसाइड अवेलेबल होते हैं, और इनका काम कोई फार्माकोलॉजिकल फिजियोलॉजिकल एक्शन इंपार्ट नया करना नहीं होता, बल्कि उसको फैसिलिटेट करने का होता है। तो हर एक सेल पे स्पेसिफिक रिसेप्टर पाए जाते हैं तो भी वो जाके काम करता है। जैसे मान लो कि ये एक मेरा रिसेप्टर है जो कि किसी स्पेसिफिक फंक्शन को काम करता है, और इसको फंक्शन को शुरू करने के लिए ये कोई केमिकल जरूरत है, तो और दूसरा केमिकल मेरे पास इस शेप में, ट्रायंगल शेप में अवेलेबल है, तो ये जो आपका सिग्नल है वो यहाँ पे आके तो बाइंड हो ही नहीं सकता क्योंकि स्ट्रक्चरल सिमिलरिटी है नहीं, इसलिए इस वाले को देखो ये आराम से आ जाएगा, ऑक्यूपाई कर लेगा, और जैसे ही ये ऑक्यूपाई करेगा इसकी जो बायोलॉजिकल एक्टिविटी है जिसे मैं शॉर्ट में बी ए लिख रहा हूं वो स्टार्ट हो जाएगी। तो इसीलिए हम लोग देखते हैं कि ये जो ड्रग सिग्नल मॉलिक्यूल है बहुत इंपॉर्टेंट है। एक सिंगल रिसेप्टर किसी काम का नहीं है, एक सिग्नल या तो सिग्नल या तो ड्रग किसी काम का नहीं है जब तक दोनों का कोलैबोरेशन होकर के कॉम्प्लेक्स नहीं बन जाता। तो इसी कॉम्प्लेक्स को हम लोग बोलते हैं ड्रग रिसेप्टर कॉम्प्लेक्स या रिसेप्टर ऑक्यूपेशन थ्योरी, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। अब आपने समझ लिया कि बेसिक बेसिक हार्मोन क्या होता है। आगे देखो, अगर हम बात करें क्लासिफिकेशन की, जो कि आगे डिटेल से समझ में आएगा, तो हार्मोन को कई अलग अलग तरीके से ही क्लासीफाई कर सकते हैं। क्लासिफिकेशन का तरीका ही एक से ज्यादा है। जैसे अगर आप बात करो केमिकल स्ट्रक्चर के हिसाब से क्लासिफिकेशन का, तो ये peptide hormone के रूप में क्लासिफाई किए जा सकते हैं, स्टेरॉइडल हार्मोन के रूप में क्लासिफाई किए जा सकते हैं और amine hormone के रूप में क्लासिफाई किए जा सकते हैं। हर एक जो हार्मोन है जो इस कैटेगरी का है वो अपने आप में डिफरेंस है, क्योंकि देखिए केमिकल स्ट्रक्चर अलग है, पेप्टाइड अलग है, स्टेरॉइड अलग है, अमाइन अलग अलग है, तो ये इनका स्ट्रक्चर भी बिल्कुल अलग होगा और इनका जो मैकेनिज्म ऑफ एक्शन है यानी कि काम करने का तरीका है वो भी बिल्कुल अलग होगा। कौन से हार्मोन अंदर जाकर के काम करेंगे रिसेप्टर के और कौन से ऊपर से ही काम करेंगे, तो सब कुछ अलग अलग होता है। <clears throat> The balance of hormone level is tightly regulated by feedback mechanism. अब हमारे बॉडी में हार्मोन का लेवल कैसे होगा, ज्यादा होगा, कम होगा, कैसे करना है, उसको मैनेज करने के लिए हमारी बॉडी का feedback mechanism बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट पार्ट प्ले करता है। तो इंश्योर द बॉडीज homeostasis, अभी समझाता हूं एक एक वर्ड को।
feedback mechanism क्या होता है? फीडबैक मैकेनिज्म आपके बॉडी के द्वारा प्रोड्यूस किया जाने वाला, दिखाया जाने वाला एक महत्वपूर्ण मैकेनिज्म है, जिसमें आपकी बॉडी ज़्यादा या कम के केस में आपकी बॉडी को वापस से नॉर्मल स्टेबल केस में लाने की कोशिश करती है। अगर कोई केमिकल के कारण से कोई बॉडी का फिजियोलॉजिकल फंक्शन अप जा रहा है तो इसे वो डाउन करके नीचे लेके आने की कोशिश करेगी बैलेंस पॉइंट पे, बहुत नीचे नहीं। और अगर कोई नीचे जा रहा है इस बैलेंस पॉइंट से तो इसे अप करके वापस से अपने इस बैलेंस पॉइंट पे लेके आने की कोशिश करेगी। यानी कि हमेशा एक फिक्स वॉल्यूम में, अमाउंट में, टारगेट पॉइंट पे बैलेंस करने का जो फीडबैक सिस्टम है वही कहलाता है फीडबैक मैकेनिज्म। जैसे कि अगर आपका ब्लड प्रेशर ज़्यादा हो गया तो ये बैरोरिसेप्टर सेंस करेंगे और बैरोरिसेप्टर सेंस करके किडनी को भेजेंगे मैसेज, जहां पे renin, angiotensin, aldosterone system affect करेगा, माइनस कर देगा, जब ब्लड प्रेशर कम हो जाएगा। अगर ब्लड प्रेशर कम हो रहा है तो इसको ये इंक्रीज करेंगे जिससे ब्लड प्रेशर बढ़ जाएगा। तो हमने फीडबैक के बारे में बात किया ही हुआ है पहले के वीडियोस में, इंश्योर करिएगा कि वो आप एक बार चेकआउट कर रहे हो तब समझ में आएगा। homeostasis का मतलब ही यही है कि बॉडी की स्थिति को यथावत बना के रखें, जैसा बॉडी के लिए अच्छा है वैसा बना के रखें। एग्जाम्पल ले लेते हैं, दो homeostasis के लेते हैं कि अगर आपको बहुत गर्मी है, समर का वेकेशन है, तो आपको पसीना बहुत आता है, स्वेट बहुत आता है, ताकि पसीना आपके सरफेस पे आए और आपको ठंडक का एहसास दे। इस केस में आपकी स्वेटिंग होती है। जबकि अगर ये जो मौसम है वो समर ना होकर के विंटर हो जाए, कोल्ड वेदर हो जाए, तो यहाँ पे आपके पसीने नहीं निकलेंगे, बल्कि आपके जो हेयर फॉलिकल हैं स्किन के वो इरेक्ट हो जाएंगे ताकि हीट को कंजर्व करके रखा जा सके। और ये सब पार्ट पूरा जो हो रहा है वो homeostasis के अंदर का ही है। चलिए चलते हैं नेक्स्ट स्लाइड पे। यहाँ पे हम बात करेंगे फिर ग्लैंड्स के बारे में। हर एक पार्ट बहुत इंपॉर्टेंट है, जरूर देखा करिएगा। ग्लैंड्स के बारे में हम बात करते हैं तो ग्लैंड्स का मतलब होता है ग्रंथि, जैसा कि मैंने आपको बताया। आपने अपने दादी नानी के पास एक ऐसी पोटली देखी होगी जिसमें यहाँ पे रस्सी बंधा हुआ होता है और इसके अंदर वो सिक्के रखा करती थी। तो जिस तरीके से सिक्का बंद है, यानी कि ये पोटली बंद है, तो सिक्का बाहर नहीं आ पाता। इसको अगर आपने ओपन किया तो इसमें सिक्का बाहर आ सकता है। वैसे ये एंडोक्राइन ग्लैंड है, इस ग्लैंड के अंदर आपके हार्मोन रखे गए होते हैं, अलग अलग एंडोक्राइन ग्लैंड के रिस्पेक्ट में ये बाहर आते हैं, हार्मोन अपने टारगेट साइट पर जाते हैं और अपना फिजियोलॉजिकल एक्शन इंपार्ट करते हैं। तो ग्लैंड को हम लोग बोल सकते हैं कि these are the specialized organ that produce as well as secrete specific substance when necessary for the body's various function. Body के अलग अलग फंक्शन के लिए अगर कोई छोटा बच्चा है तो growth hormone को निकाला जाएगा ताकि बच्चे का growth हो सके। रिप्रोडक्टिव फंक्शन को स्टार्ट करने के लिए एक पर्टिकुलर एज के बाद मैच्योरेशन स्टार्ट होगा, स्पर्मेटोजेनेसिस, oogenesis को स्टार्ट करेंगे। सो हर एक चीज वेट के हिसाब से, बॉडी के डिमांड के हिसाब से चलता रहता है। इस हार्मोन को सिक्रीट करने वाले ग्लैंड्स के रिस्पेक्ट में हम इनको दो मोटा मोटा क्लास में क्लासीफाई कर सकते हैं। एक होता है एंडोक्राइन ग्लैंड और दूसरा होता है आपका एक्सोक्राइन ग्लैंड। एंडोक्राइन ग्लैंड मतलब होता है अंतःस्रावी ग्रंथियां और एक्सो का मतलब होता है बाह्य स्रावित ग्रंथियां। एंडो मीन्स अंदर, और ये जो ग्रंथियां हैं वो अपने सिक्रीशंस को यानी कि हार्मोन्स को ब्लड वेसल्स के अंदर देती हैं, फिर थ्रू आउट द बॉडी ये ब्लड वेसल के ही थ्रू जाता है।
एक्सोक्राइन ग्लैंड ये हार्मोन नहीं, कुछ स्पेसिफिक एंजाइम या दूसरे सब्सटेंस को सिक्रीट करती हैं जो कि डक्ट के थ्रू जाता है, ब्लड वेसल के थ्रू नहीं जाता। तो ये डक्ट के थ्रू बॉडी के जो पार्ट है जहां पे इनको टारगेट पे काम करना है वहां पे ये रिलीज करते हैं। सबसे पहले पकड़ते हैं हम एंडोक्राइन को। आपके सिलेबस में एंडोक्राइन का ही है, बट हम एक्सोक्राइन को भी ब्रीफ में देखेंगे। एंडोक्राइन ग्लैंड रिलीज करते हैं एक स्पेसिफिक हार्मोन को जो कि उनके नेचर के ऊपर डिपेंड किया गया होगा, उनके ग्लैंड के टाइप के ऊपर डिपेंड होगा। और ये कहां से सिक्रीट करते हैं? डायरेक्टली ब्लड में, जहां से ये ट्रेवल करते हुए अपने ऑर्गन पे जहां पे इनको जाना है, टारगेट साइट पे जाना है, वहां पे पहुंचते हैं और अपना जो मेन एक्शन है वो इंपार्ट करते हैं। जैसे मान लेते हैं कि ये आपका थायराइड ग्लैंड है और ये पीछे पैराथायराइड ग्लैंड है, तो जो भी थायराइड ग्लैंड, ये थायराइड और ये पैराथायराइड, ये जब अपने अपने सिक्रेशन को सिक्रीट करेंगे तो जाएगा अल्टीमेटली ये ब्लड में, ठीक है। ब्लड में जाने के बाद अपने टारगेट साइड में जाएगा तो थायराइड अपने फंक्शन को रेगुलेट करेगा, metabolism को रेगुलेट करेगा और पैराथायराइड आपके बोन के डेंसिटी वगैरह को रेगुलेट करेगा। तो अल्टीमेटली पहुंचेंगे अपने अपने टारगेट पे, लेकिन जाएंगे ब्लड के थ्रू ही। तो जो एग्जाम्पल है आपके एंडोक्राइन ग्लैंड, उनमें से पहला है आपका पिट्यूटरी ग्लैंड, जिसे हिंदी में पीयूष ग्रंथि भी कहते हैं, और इसका दूसरा नाम है मास्टर ग्लैंड। ये इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। मास्टर ग्लैंड इसलिए बोला गया क्योंकि ये मास्टर ऑफ ऑल है, मतलब कि सारे हार्मोन्स को सिक्रीट करने वाले ग्लैंड्स को ये कंट्रोल और रेगुलेट करने का काम करता है। ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है एमसीक्यूज में। हमारी एक किताब है ह्यूमन एनाटॉमी फिजियोलॉजी के ऊपर, वो आप परचेज कर सकते हैं अमेजॉन से, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। उसमें सारे एमसीक्यूज रखे गए हैं। Solution Pharmacy का Mobile App भी डाउनलोड करके कोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं, जहां पे videos, note, model question paper और अनलिमिटेड अटेम्प्ट ऑनलाइन एमसीक्यूज का आपको मिलेगा। तो ये कंट्रोल करते हैं एंडोक्राइन glands को, ताकि वो अपना अपना रेस्पेक्टिव सिक्रेशंस को सिक्रेट कर सकें, जैसे कि ग्रोथ हार्मोन और एड्रीनोकॉर्टिकोट्रोपिक हार्मोन्स वगैरह, जिसे हम शॉर्ट में ACTH कहते हैं। दूसरा जो एंडोक्राइन हार्मोन का एग्जांपल है वह आपका thyroid gland. Thyroid gland specifically thyroid को प्रोड्यूस करता है, जैसे थायरोक्सिन, ये बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है। थायरोक्सिन को T4 कहते हैं, T4 का दूसरा नाम थायरोक्सिन है, याद रखिएगा। वैसे ही ट्राई आयोडोथायरोनिन को T3 कहते हैं, T3 को ट्राई आयोडोथायरोनिन कहते हैं, रेस्पेक्टिवली वाइस वर्सा दोनों याद रखिएगा, जो कि बॉडी में metabolism को रेगुलेट करते हैं, एनर्जी के रेगुलेशन प्रोडक्शन में इंपॉर्टेंट पार्ट प्ले करते हैं और जिससे इनडायरेक्टली और डायरेक्टली ग्रोथ हमारा रेगुलेट और कंट्रोल होता रहता है। नेक्स्ट है आपका parathyroid gland. Parathyroid gland thyroid gland के जस्ट पीछे होता है, जैसे कि मैंने ऊपर आपको बताया। These are the small gland located behind the parathyroid, located behind the thyroid gland. इनका लोकेशन याद रखिएगा, ये थायराइड ग्लैंड के पीछे लोकेट होते हैं और इनका काम है रेगुलेशन करना कैल्शियम लेवल का in the body through the secretion of parathyroid hormone PTH। ये आपके जो कैल्शियम का लेवल है बॉडी के ओवरऑल स्टेगमेंट या बॉडी के ओवरऑल स्ट्रेंथ के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। एक प्रकार से कह सकते हो कि आपके बिल्डिंग के लिए जैसे सरिया छड़ इंपॉर्टेंट है, वैसे आपकी बॉडी के लिए बोन इंपॉर्टेंट है और बोन के लिए कैल्शियम इंपॉर्टेंट है और कैल्शियम को काम करने का मदद करता है आपके पैराथायरॉयड ग्लैंड। नेक्स्ट है आपका एड्रीनल ग्लैंड, बहुत इंपॉर्टेंट है, फार्माकोलॉजी में बहुत ज्यादा यूज होगा। Adrenal gland top of the kidney पे लोकेट होते हैं।
ये किडनी के ऊपर कैप जैसे स्ट्रक्चर में होते हैं और ये बहुत इंपॉर्टेंट हार्मोन जैसे कॉर्टिसोल, एड्रेनलिन, एल्डोस्टेरोन को रिलीज करते हैं, जो स्ट्रेस, metabolism और ब्लड प्रेशर को रेगुलेट करते हैं। खास करके आपके स्ट्रेस और ब्लड प्रेशर में बहुत बड़ा योगदान इनका होता है। ये जो एड्रेनल ग्लैंड से सिक्रेट होने वाला एड्रेनलिन है ना, वो आपके सिंपैथेटिक सिस्टम का महत्वपूर्ण पार्ट है। सिंपैथेटिक सिस्टम हमने पढ़ा हुआ है, जस्ट अभी खत्म किया है, जो आपको सिंपैथी देता है, एडवर्स कंडीशन में आपको एक एनर्जी देता है ताकि आप उसे स्कैप कर सकें। नेक्स्ट स्लाइड में हम देखते हैं अगले कुछ एंडोक्राइन ग्लैंड और उनके सिक्रेशन के बारे में। तो नेक्स्ट है आपका पीनियल ग्लैंड और ये सिक्रेट करता है मेलाटोनिन। बहुत इंपॉर्टेंट है ये मेलाटोनिन भी, क्वेश्चन कई बार पूछा है, फार्माकोलॉजी आने वाले सेमेस्टर्स में भी आएगा। जिसका जो काम है वो स्लीप वेक साइकिल को कंट्रोल करना है, जिसे हम लोग बोल सकते हैं कि बायोलॉजिकल रिदम को मेंटेन करने का काम यही करता है। बायोलॉजिकल रिदम बहुत इंपॉर्टेंट है, इसके कई अलग-अलग नाम से भी जाने जाते हैं, सर्केडियन रिदम बोलते हैं, स्लीप अवेक साइकिल भी बोलते हैं। तो ये आपकी बॉडी को ये मैसेज पहुंचाता है, रेगुलेट करता है कि कब सोना है, कब जगना है, कब आपको इस तरह की एक्टिविटी करती रहनी है। एक प्रकार से बॉडी का नेचुरल अलार्म होता है। डिटेल से पढ़ेंगे आने वाले टाइम पे। नेक्स्ट है आपका पेनक्रियाज। पेनक्रियाज पे हम हैज मार्क लगा देते हैं क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट है। पेनक्रियाज के बारे में देखिएगा तो it has both endocrine as well as exocrine gland की प्रॉपर्टी फंक्शंस इसमें होते हैं। एंडोक्राइन के रूप में अगर आप बात करेंगे तो ये इंसुलिन और आपका ग्लूकागॉन सिक्रीट करता है, जो कि अल्टीमेटली ब्लड शुगर को मेंटेन करने का काम करेगा। अगर आप बात करो इंसुलिन की तो ये बीटा सेल के द्वारा सिक्रीट होता है और ये इंसुलिन को अगर बढ़ाता है तो ये ब्लड ग्लूकोज लेवल को घटाएगा, जबकि ग्लूकागॉन आपका अल्फा सेल से सिक्रीट होता है और अगर ये अल्फा सेल सिक्रीट कर रहा है तो ग्लूकोज के लेवल को बढ़ाएगा। तो दोनों एक दूसरे को काउंटर बैलेंस करने का काम करते रहते हैं। And final endocrine gland secrete होने वाला है वह आपका गोनैड, जिसके अंदर इंक्लूड होते हैं ovaries and testis respectively female and male, जो कि एक स्पेसिफिक हार्मोन है जो सेक्सुअल कैरेक्टरिस्टिक को डेवलप करने, एस्ट्रोजन का सिक्रेशन, प्रोजेस्टेरोन का सिक्रेशन और टेस्टोस्टेरोन सिक्रेशन के लिए इंपॉर्टेंट होते हैं, जो कि आपके रिप्रोडक्टिव फंक्शन को फंक्शनलिटी में लाने के लिए, सेकेंडरी सेक्सुअल कैरेक्टरिस्टिक को डेवलप करने के लिए, प्यूबर्टी को ग्रो करने के बाद, जैसे कि प्यूबिक एरिया पे हेयर का ग्रोथ होना, वॉइस का थिन या थिक हो जाना, उसकी जो पिच का बढ़ जाना, बदल जाना, इस तरह की चीज़ों के लिए ये आपका जो गोनेड्स हैं वो बहुत ज़्यादा रिस्पॉन्सिबल होते हैं। तो जैसा मैंने आपको कहा था पहले कि हमारी एक खुद की लिखी गई किताब है पुष्पेंद्र पटेल, वंदना जंघेल, कविता पराते की, जिसका नाम है MCQs in human anatomy and physiology. ये पूरी की पूरी एमसीक्यूज की किताब है। इसमें पूरे HAP 1 और 2 के क्वेश्चंस अटेम्प्ट किए गए हैं। आप इसको चेकआउट कर सकते हो, अमेजॉन से परचेस कर सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा। या तो अगर आपको ऑनलाइन फॉर्मेट में अटेम्प्ट करना है, लाइव चेक करना है अपने स्कोर को, तो डाउनलोड कीजिए Solution Pharmacy का Mobile App. उसके बाद ह्यूमन एनाटॉमी का कोर्स है, उसे आप ज्वाइन कीजिए। उसमें आपको videos, PDF note, model question paper यानी कि गेसिंग पेपर आपके सिलेबस के सिस्टम का, और सबसे जरूरी चीज, ऑनलाइन एमसीक्यूज अनलिमिटेड अटेम्प्ट के हिसाब से आपको मिल जाएंगे, तो इसे आप चेकआउट कर सकते हैं। यहाँ पे एक इमेज भी मैंने आपके लिए इंसर्ट किया है, ह्यूमन बॉडी के जो Endocrine System का फंक्शन है वो यहाँ पे दिया है और इस इमेज का क्रेडिट यहाँ पे दिया गया है, इसे मैंने नहीं बनाया, इसे मैंने लिया है। So all credit for this particular image goes to this side. ठीक है, यहाँ पे देखिए आपका hypothalamus, pituitary gland, pineal gland, thyroid, parathyroid, thymus, ovary, testis, gonads के अंदर जो ओवरी और टेस्टिस, ये देखिए ये तो ये सारे बॉडी के अलग-अलग हिस्से हैं जहां से हार्मोन निकलता है। हाइपोथैलेमस ब्रेन में लोकेटेड है, पिट्यूटरी ग्लैंड ब्रेन में लोकेटेड है, पीनियल ग्लैंड ब्रेन में लोकेटेड है, थायराइड आपके यहाँ पे गले पे दिखाई दे रहा है, ये जो पैराथायराइड है वो इस तरह के पीछे में दिखेंगे, पीछे उसमें एक दो तीन चार ऐसे छोटे छोटे डॉट्स दिखेंगे, ये आपके पैराथायराइड है और ये आपका थाइमस है। और मेल और फीमेल में रेस्पेक्टिवली ओवरी एंड टेस्टिस आपको देखने को मिलेंगे। चलते हैं अगले स्लाइड पे, जहां पे हम बात करेंगे कुछ टेबल की। हालांकि ये टेबल हम आज डिस्कस नहीं करेंगे, लेकिन इस टेबल में क्या है वो देखिएगा। वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको इसका भी वीडियो लिंक मिल जाएगा, इसके ऊपर हमने वीडियो बना रखा है। ये जी पैट के लिए काम आता है आगे जाकर के और फार्मासिस्ट एग्जाम के लिए काम आता है। स्पेसिफिकली अगर आप बात करोगे तो पिट्यूटरी ग्लैंड के द्वारा सिक्रेट किए जाने वाले हार्मोन, उसका नेचर, उसका टारगेट ऑर्गन और उसका फंक्शन क्या क्या है। ये उसका रीजन है। एंटीरियर लोब क्या सिक्रेट करता है, ग्रोथ हार्मोन, नेचर क्या है, प्रोटीन कहां पे जाके टारगेट करेगा, लीवर, एडिपोज टिश्यू पे, फंक्शन क्या है वो यहाँ पे आपको मिल जाएगा। तो इस तरीके से अलग-अलग लोब के द्वारा सिक्रेट किए जाने वाले जो केमिकल्स हैं, हार्मोन हैं, उनका नेचर क्या है वो इस वीडियो में दिखाया गया है, जो कि आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स से चेकआउट करके पूरा डिटेल से देख सकते हैं। इसको अभी इंक्लूड नहीं करेंगे, हम आगे ही इंक्लूड करेंगे। अगले स्लाइड में हम बात करते हैं एक्सोक्राइन ग्लैंड के कुछ इंपॉर्टेंट सिक्रीशन और उनके फंक्शन के बारे में। तो एक्सोक्राइन ग्लैंड क्या होते हैं? ऐसे ग्लैंड जो अपने सिक्रीशन को डक्ट के थ्रू बॉडी के स्पेसिफिक टारगेट सेल में पहुंचाते हैं, कैविटीज में पहुंचाते हैं, उनको कहते हैं एक्सोक्राइन। ये ब्लड में नहीं पहुंचाते। दिस प्रोडक्ट्स आर एंजाइम, याद रखिएगा ये एंजाइम होते हैं, स्वेट होते हैं, सलाइवा होता है और अदर सब्सटेंस होते हैं। और इनके अंदर कौन-कौन सी चीजें इंक्लूड हैं? पहला है आपका सलाइवरी ग्लैंड, यानी कि सलाइवा, जिसे हम थूक कहते हैं। ये सलाइवा प्रोड्यूस करने के लिए रिस्पॉन्सिबल हैं और इनके बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट ये होता है कि they play as a enzyme और ये फूड के डाइजेशन के लिए एज वेल एज छोटे मोटे माइक्रोज्म को मुंह में ही डिस्ट्रॉय करने के लिए यूज होता है। अब आप खुद सोचो कि जो सलाइवा है वो ब्लड के थ्रू थोड़ी पहुंचता है एक पार्ट से दूसरे पार्ट, ये तो आपके डक्ट में आ गया और आपके मुंह में आ गया, यानी कि over beyond the blood vessels पहुंच रहा है, तो ये एक्सोक्राइन के अंदर ही आएंगे। स्वेट ग्लैंड भी देखिए पसीना निकलता है ताकि हम अपने बॉडी के टेम्परेचर को मेंटेन कर सकें, और ये पूरी बॉडी के स्किन पे लोकेट होते हैं। ये बॉडी के टेम्परेचर को रेगुलेट करने के लिए रिस्पॉन्सिबल हैं। जब गर्मी लगती है तो ये स्वेटिंग करते हैं जिससे हमें ठंडक का एहसास होता है, ये भी ब्लड से थोड़ी ना आता है। इसके बाद है आपका सीबेसियस ग्लैंड, बहुत इंपॉर्टेंट है, ये आपके स्किन में पाया जाता है, जो सीबम यानी कि ऑयल को सिक्रेट करने का काम करता है। इसका फंक्शन ये है कि बॉडी के स्किन को लुब्रिकेट, लस्चर प्रोवाइड किया जा सके। देखिए आप कई बार देखते हो कि आपकी स्किन बहुत ऑयली लगती है, चिपचिपा लगता है, लेकिन ठंड के दिनों में आपने महसूस किया होगा कि आपकी बॉडी रूखी रूखी, बेजान, खींची खींची सी लगती है, क्योंकि वहां पे ऑयल का प्रोडक्शन सफिशिएंट तरीके से नहीं हो पाता।
तो अब आप वापस से ऑयल की कमी को पूरा करने के लिए बाहर से बॉडी लोशन या ऑयल वगैरह लगाते हो, अल्टीमेटली उसका काम तो यही होता है ना, लुब्रिकेट करना, और ये काम नेचुरली आपका सिबेशियस ग्लैंड करता है, जो कि एक्सोक्राइन का एग्जाम्पल है। नेक्स्ट आपका मैमलरी ग्लैंड, जो कि स्पेसिफिकली मैमेलियंस में ही पाया जाता है। ये आपके मैमल्स की कैरेक्टरिस्टिक फीचर है जो मिल्क के प्रोडक्शन को काम करता है, ताकि ये मिल्क प्रोड्यूस कर सके ऑफस्प्रिंग में और अपने बच्चों को ये न्यूट्रिशन प्रोवाइड करने के लिए जरूरी है, और ये केवल मैमल्स में ही पाया जाएगा, फीमेल में। इसके बाद है आपका पैनक्रियास। तो हमने पहले भी डिस्कस किया कि ये एक ऐसा ग्लैंड है जो एंडो और एक्सो दोनों को रिप्रेजेंट करता है। एंडो का तो आपने देख लिया, एक्सो के बारे में बात करोगे तो ये एक डाइजेस्टिव एंजाइम को सिक्रीट करता है, पैनक्रियाटिक जूस प्रोड्यूस करता है और आपके इंटेस्टाइन में भेज करके डाइजेशन में मदद करता है। तो बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट प्ले करता है डाइजेशन में, वो है आपका पैनक्रियास। नेक्स्ट आता है आपका लीवर, जो कि अभी फिलहाल लास्ट है। तो लीवर बाइल बनाता है, देखिए याद रखिएगा, लीवर बाइल बनाता है और ये जो बाइल है वो आपके गॉल ब्लैडर में स्टोर होता है। गॉल ब्लैडर में स्टोर होने के बाद रिलीज कर दिया जाता है डक्ट के थ्रू, कहां, आपके स्मॉल इंटेस्टाइन में, जो कि फैट के डाइजेशन एसिमिलेशन करने के लिए बहुत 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 ज्यादा इंपॉर्टेंट पार्ट प्ले करता है। तो ये आपके एक्सोक्राइन ग्लैंड के कुछ इंपॉर्टेंट एग्जांपल हो गए। लास्ट स्लाइड में हम समराइज करते हैं डिफरेंस बिटवीन एंडोक्राइन और एक्सोक्राइन में उनके क्राइटेरिया के अकॉर्डिंगली। ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट होगा सेमेस्टर के एग्जाम में। तो क्राइटेरिया नंबर वन कहता है डक्ट। एंडोक्राइन ग्लैंड जो है ना, वो उनके पास कोई डक्ट नहीं होता, they do not have any duct. वो तो फिर कैसे पहुंचाते हैं? ये जो एंडोक्राइन ग्लैंड है, मान लो ये कि आपका ग्लैंड है, ये अपने सिक्रीशंस को सीधा ब्लड वेसल में भेजते हैं और वाया ब्लड ये बॉडी के अलग अलग पार्ट में जाकर के अपने टारगेट साइड में जाकर के फंक्शन प्रोड्यूस करते हैं। जबकि एक्सोक्राइन ग्लैंड के पास डक्ट होता है और ये डक्ट के थ्रू, स्किन के थ्रू जो अपने स्वेट है या किसी और है, इसको रिलीज करने का काम करते हैं स्वेट ग्लैंड के थ्रू में। ठीक है, तो ये एक्सो और एंडो में डिफरेंस हो गया। दूसरा है सिक्रेटरी प्रोडक्ट्स, ये जो प्रोडक्ट बनाते हैं वो कौन से हैं? एंडोक्राइन तो हार्मोन बनाते हैं या इनके सिक्रेशन को हम हार्मोन कहते हैं, जबकि एक्सोक्राइन स्वेट, पसीना, एंजाइम, म्यूकस और दूसरे सीबम ग्लैंड ऑयल के रूप में सिक्रीट करने का काम करता रहता है। रूट ऑफ सिक्रेशन, ये पहले का ही एक्सटेंशन है कि कौन से रूट से सिक्रीट करते हैं। एंडोक्राइन अपने सिक्रेटरी प्रोडक्ट को डायरेक्टली रिलीज करते हैं आपके ब्लड स्ट्रीम में, जा जो कि आगे जाकर के अपने टारगेट सेल पे जाकर के एक्ट करता है। Whereas in case of exocrine gland आप देखोगे तो ये इंटरनल पार्ट पे, ऑर्गन पे या किसी दूसरे सरफेस पे जाके काम करते हैं, लेकिन डक्ट के थ्रू, ब्लड वेसल के थ्रू नहीं। आखिरी पॉइंट है हमारा एग्जाम्पल जो कि महत्वपूर्ण है। तो इसके अंदर एग्जाम्पल हमने देखे कई, थायराइड, पैराथायराइड, आपका पिट्यूटरी ग्लैंड, गोनैड्स वगैरह, एड्रिनल ग्लैंड वगैरह, ये सारे के सारे। जबकि एक्सोक्राइन के अंदर सलाइवरी ग्लैंड, लीवर, आपका different Brunner's gland, oesophageal, liver, ये सब कुछ आ जाते हैं। तो ये था हमारा आज का वीडियो जिसमें हमने डिस्कस किया basic introduction to endocrine gland as well as the hormones. अगर आप इन सब के एमसीक्यूज डाउनलोड करके अटेंड करना चाहते हैं ऐप के अंदर ही, तो please download solution pharmacy mobile app. इसे ऑफलाइन में पढ़ना चाहते हैं तो किताब हमारी है, काफी अच्छी किताब है, जिसे अमेजॉन से आप परचेज कर सकते हैं। सारे important links related to this topic of video आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। फीडबैक दीजिएगा अगर आपको लेक्चर पसंद आया, समझ में आया तो। Thank you, take care.